नमस्कार दोस्तों, जब मेरा फाइनली सिलेक्शन हो गया एज ए एसडीएम, तो कुछ ड्रीम की लिस्ट मैंने बनाई और उन ड्रीम में से एक ड्रीम था कि किताब लिखूं। तो जब किताब लिखने की बारी आई तो मैंने सोचा कि किस विषय पे किताब लिखा जाए। तो जिस चीज़ ने मेरा सिलेक्शन करवाया, जिस चीज़ के कारण मेरा जीवन बदला, मेरा सपना पूरा हुआ, मेरी लाइफ बदली, वो था प्रैक्टिस। तो मुझे लगा कि अगर प्रैक्टिस पे किताब नहीं लिखूं तो बड़ी नाइंसाफ़ी होगी। तो वो किताब आज मेरे हाथ में है और आप सब देख सकते हैं, ये किताब मेरे हाथ में है और कोशिश करूंगा कि ये किताब एक बार आप भी ज़रूर देखिए। अब अगला सवाल होता है कि इस किताब को लिखने की आवश्यकता क्या थी? क्या मार्केट में प्रैक्टिस सेट नहीं है और क्या वो अच्छे क्वालिटी के नहीं है? तो ऐसा कहीं नहीं है, मार्केट में प्रैक्टिस सेट हैं और सभी अच्छे क्वालिटी के प्रैक्टिस सेट हैं, किसी में कोई कमी नहीं है। लेकिन मेरा लिखने का पर्पस ये था कि कई बार क्या होता है कि जब हम एक प्रैक्टिस सेट करें तो जितने भी डायमेंशन हैं सभी सब्जेक्ट के, वो हमारा कवर हो जाना चाहिए। और वो ऐसा नहीं होना चाहिए कि पचास हज़ार क्वेश्चन करें तब जाके हो। जो कुछ मार्केट में किताब है वो बहुत अच्छी किताब है, लेकिन उसमें क्या होता है कि क्वेश्चन रिपीट होते हैं, जैसे एक ही टॉपिक पे कई क्वेश्चन आ जाते हैं। तो मेरा पहला पर्पस ये था कि अगर आप एक सेट सॉल्व कर रहे हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, तो जितने भी डायमेंशंस हैं हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, इकोनॉमिक्स के, वो सब ऑलमोस्ट कवर हो जाएं। तो जब इस किताब को आप सॉल्व करेंगे तो होगा ये कि जितने भी डायमेंशंस हैं सब्जेक्ट के, वो सब कवर करने की कोशिश किया गया है। और दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें यह है कि इसकी जो व्याख्या है क्वेश्चन के बाद जो उसको एक्सप्लेन किया गया है, वो इस तरीके से एक्सप्लेन किया गया है कि वो आपके कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्लियर कर देगा। उससे मिलता जुलता जो भी कॉन्सेप्ट है वो सब वहां पे ऐड करने का कोशिश किया गया है। कुछ उदाहरण देता हूं मैं कि कैसे कैसे उस चीज़ को कवर किया गया है। तो आ, सबसे पहले जैसे कि आ, इसी क्वेश्चन की बात करते हैं, बयालीस नंबर क्वेश्चन है पेज नंबर तीन पे कि नेहरू लियाकत समझौते के विरोध में किन मंत्रियों ने इस्तीफा दिया। अब इसमें ऑप्शन है, एक नंबर ऑप्शन है श्यामा प्रसाद मुखर्जी, दो के सी नियोगी, तीन सी राजगोपालचारी, चौथा अंबेडकर जी हैं। और ऑप्शन से केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल तीन और चार और एक दो तीन चार। ठीक है, अब इसका क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट है, जब इसका एक्सप्लेनेशन देखिएगा, ये बयालीस नंबर क्वेश्चन है, तो बयालीस नंबर क्वेश्चन में आपको पूरा डिटेल्स यहाँ पे लिखा हुआ है कि 8 अप्रैल 1950 को भारत और पाकिस्तान के प्रधानमंत्रियों के बीच अल्पसंख्यकों की सुरक्षा के सवाल को सुलझाने के लिए एक संधि पर हस्ताक्षर किया गया, जिसे नेहरू लियाकत समझौते के नाम से जाना जाता है। इस संधि के तहत शरणार्थी अपने संपत्ति का निपटारा करने के लिए भारत और पाकिस्तान आ सकते हैं।
महिलाओं और लूटी गई संपत्ति को वापस किया जाना था। जबरन धर्म परिवर्तन की मान्यता नहीं दी गई। दोनों देश ने अपने अपने देशों के अल्पसंख्यक आयोगों का गठन किया और श्यामा प्रसाद मुखर्जी और केसी नियोगी ने इस समझौते के खिलाफ थे। तो जैसे इस क्वेश्चन में आपने जो टोटल ये जो क्वेश्चन था उससे डिटेल्स आपको एक्सप्लेनेशन मिल गया और उसके बाद जो आपका एक्सप्लेनेशन आपने पढ़ा तो आपके कॉन्सेप्ट को वो बिल्कुल क्लियर कर देगा। अब जैसे ये क्वेश्चन मेरे सामने है, क्वेश्चन नंबर 97 पेज नंबर 37, संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में साधारण बहुमत से संशोधन नहीं किया जा सकता है? नए राज्य का निर्माण, राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया, संघ एवं राज्यों को आधिकारिक भाषा एवं संसद की न्यूनतम उपस्थिति। ठीक है, जो कि 97 नंबर है। तो आप 97 नंबर का आपको एक्सप्लेनेशन स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप देखिए कि इस एक्सप्लेनेशन में कितना डिटेल्स में हर चीज को कवर कर दिया गया है कि आपको इसके बाद, जैसे कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में संसद को संविधान और उसके प्रावधानों में संशोधन करने का अधिकार दिया गया है। हालांकि उन प्रावधानों में संशोधन नहीं किया सकता जो कि संविधान के मूल ढांचे से संबंधित हैं, जो कि केशवानंद भारती केस जो बहुत फेमस है, जो वही आप पढ़िएगा तो जानना पड़ेगा। उसके बाद हर चीज़ को डिटेल्स में लिखा गया है। तो ये दोनों चीज़ को कोशिश किया गया है कवर करने का। अब बिहार स्पेशल का जो टॉपिक है, एक बिहार स्पेशल पे अलग से सेट है और वो सेट को इस तरीके से डिजाइन किया गया कि बिहार स्पेशल के लगभग सभी क्वेश्चन, जो टफ से आसान क्वेश्चन तक, जैसे कि अक्सर ये सवाल आता है कि बिहार के नमक आंदोलन के नेताओं और उससे संबंधित क्षेत्रों का मिलान करें। बहुत सारे क्वेश्चन जो कि रेगुलर हमेशा पूछे जाते हैं, उन सब चीज़ों को एक्सप्लेनेशन के साथ कवर किया गया है। तो ये छोटा सा एक आपका हैंडबुक हो सकता है जिससे कि आप अपनी तैयारी को और इम्प्रूव कर सकते हैं और चार चांद लगा सकते हैं। तो ये प्रैक्टिस पे मेरा फोकस था, क्योंकि एक बड़ी अच्छी लाइन है कि करत करत अभ्यास के जड़ीमती होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। क्योंकि मूर्ख से मूर्ख इंसान प्रैक्टिस से अपने आप को परफेक्ट बना सकता है। Practice makes a man perfect, English का बहुत ही फेमस कहा लाइन है। दूसरी चीज कि आप देखते होंगे कि छोटे-छोटे बच्चे रस्सी पर चलते हैं, तो कैसे वो रस्सी पर चलने के लायक बने, किस तरह से उन्होंने अपने आप को ट्रेंड किया, सिर्फ प्रैक्टिस से। सचिन तेंदुलकर सचिन तेंदुलकर कैसे बने, सिर्फ प्रैक्टिस से। उन्होंने कहा था कि वो सुबह उठ के जाते थे और शाम को तक प्रैक्टिस करते थे कि घर आके उनके पैर उठाने की भी ताकत नहीं बचती थी, वो सीधा लेट जाते थे और उनकी जो चाची थी या कोई थी वो उनको हाथ से खाना खिलाती थी, उनको उठने की हिम्मत नहीं होती थी। ब्रूसली की एक बड़ी अच्छी लाइन है कि मैं दस हजार किक सीखने से अच्छा है एक किक को दस हजार बार प्रैक्टिस करूंगा, क्योंकि जब मेरा एक किक लगेगा ना तो सामने वाला उसको तोड़ नहीं पाएगा। तो आप दस हजार चीजों को करने से अच्छा एक चीज पे मास्टरी हासिल कर लीजिए, जब वो आपका शॉट आएगा, जब सचिन तेंदुलकर का स्ट्रेट ड्राइव आता है तो उसका कोई विकल्प नहीं होता। क्योंकि मैं क्रिकेट का बहुत बड़ा फैन हूँ, इसलिए अक्सर क्रिकेट का एग्जाम्पल देता हूँ। अभी ओलंपिक में भी, ओलंपिक में भी अगर जो कोई जीत रहा है या हार रहा है, कोई अंतर नहीं है। इंडिया बहुत ही एक सौ चालीस करोड़ बयालीस करोड़ जनसंख्या वाला देश है और वो एक स्वर्ण पदक नहीं जीत पाता है और छोटे छोटे देश स्वर्ण पदक जीत जाते हैं, तो क्या वहाँ ऐसा कुछ है? नहीं, वो लोग सिर्फ प्रैक्टिस कर रहे हैं। सिर्फ प्रैक्टिस से ही आप अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। चलिए तो प्रैक्टिस की किताब शुरुआत करते हैं और करंट अफेयर्स की किताब इसके बाद आएगी, कुछ दिनों में आने वाली है। और करंट अफेयर को मैंने बिल्कुल नए तरीके से लिखा है, उसको अलग अंदाज से लिखा है, इस तरीके से लिखा है कि आप एक बार करंट अफेयर पढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि आपको बहुत पसंद आएगा कि क्या एक करंट अफेयर का टॉपिक होता है, उसमें क्या इंपॉर्टेंट है, क्या उसमें से क्वेश्चन बन सकता है, क्यों ये न्यूज़ में है, उसको सब सब हेडिंग डाल डाल के उसको बताया गया है कि आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा इस करंट अफेयर से क्या क्या इंपॉर्टेंट है। सिर्फ न्यूज़ लिखना बहुत बड़ी चीज़ नहीं है, न्यूज़ में से क्या क्या इंपॉर्टेंट है वो लिखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए अलग अलग मेथडोलॉजी पे जो मेरा एक्सपीरियंस है, जो मेरा तजुर्बा है, उस पर काम करने की कोशिश किया हूँ, देखता हूँ आपका फीडबैक कैसा आता है। चलिए धन्यवाद।